दर्शबो आज मैं हर्शा गुंटला बेलजो टीवी की तरफ से आपके सामने एक बहुत पुरानी सिन्यर अदाकारा जो रंग भुमी में काफी सालों तक काम कर चुकी है जिनका नाम है पुर्णिमा मुनसफ उनको लेकर हाजिर भुई हूँ आज वो अपना एक बहुत खास अनुभव और कुछ अनुभव का ज्यान आपके सामने पेश करेगी तो देखते हैं पुर्णिमा मुनसफ क्या कहना चाहते हैं पुर्णिमा जी बताए हमारे दर्शबों को नमस्का आज पांच मैं है आज मेरा जनम दिन है आज दिव्यांग बच्चों के लिए उनके पैरेंट्स को मैं एक मैसेज देना चाहती हूँ क्यूंकि मेरी बच्ची दिव्यांग है कांधी वली की सदा फुली स्कूल में वो पढ़ती है और पढ़ने में बहुत आगे बढ़ चुकी है इसके लिए कि वो कारियर्शाला में काम करती है तो दर्शेपू मैं कहना चाहूंगी कि दिव्यांग होते हुए उनकी मम्मी कह रही है कि बहुत आगे निकर चुकी है तो देखते हैं कि पुल्णिमा जी का क्या अनुवव है उस स्कूल के बारे में बोलिए स्कूल इतनी अच्छी है कि वहाँ इतनी बड़ी कारियर्शाला है कि वहाँ हर तरह की वस्तुएं बनाई जाती है और तीचर और दूसरी औरतों से सिखाई जाती है यह बच्चे इतनी लगन से इतने प्रेम से इतनी मैनद से सीखते हैं अच्छा तो सिखने के बाद वो चीजे भी बनाते हैं जी तो चीजों में फॉर एक्जामपल क्या चैस है टोकरिया है तो अगरे क्या चीज बनती है प्राश्टिक की बैग है कपड़े की बैग है टेपर की बैग है फ्रीनाईल है फिर कपड़े के थूल है चागस के थूल है तो सच में उनको दिमाग यूज करना पड़ता हो जी और बहुत मैनद भी काम करनी पड़ती है और ब्लैकबोर्ड के डस्टर मनाते हैं और घर में जो चीजे वपरात में आती है वो सब बनाते हैं बच्चे मैं पुछना चाहूंगी दरशब को कि यह जो सारी चीजें बनती है वो मार्केट में बेची जाती है। नहीं, नहीं, वो तो इतनी सारी वस्तों में बनाते हैं, फ्लावर पौट, खूले, खूलदानी. फिर वो माहर देची जाती है? हाँ जी, मार्केट में बहुत विक्री होती है इनकी और इनकी विक्री से जो पैसे मिलते हैं, वो इनकी स्कूल में सब बच्चों में बराबर बराबर माटते हैं, मान धर्टते हैं इनको दर्श को आपने सुना, पूर्णिमा जी कर रही है कि दिव्यांग बच्चों ने जो चीजे बनाई है उन चीजों को मार्केट में बेचा जाता है और आये हुए पैसों का कुछ हिस्सा उन बच्चों को भी दिया जाता है मांधन दिया जाता है बहुत अच्ची स्कूल है जिससे बच्चे अपने पैरों पर खड़े हो सके प्रेम से इज्जत से अपनी जिन्दगी जी सके आत्मविश्वास बहुत बढ़ता होगा आत्मविश्वास बढ़ेगा सब में उनका मान संमान बढ़ेगा और सब के साथ वो रहके चल सकते हैं समाज में आगे बढ़ सकते हैं बहुत विकास होगा यस जी जी बहुत अच्छी तरह सिखा जागा है आपको वापस उस स्कूल का नाम जड़ा उच्छे से लेके देजिए दर्शकों को कांधी वली वेस्ट में स्विमिंग पूल के पास सदा फूली स्कूल है वहां बहुत बढ़ी कारिया चला है वहां मे निर्दोस प्रेम चाहिए बच्चों को ऐसे बच्चे जो भगवान भी उनको बहुत चाते हैं बगवान ने बगवान हर जगा पौच नहीं सकता इस दिन बगवान ने मां को बनाया और ऐसे दिव्यांग बच्चे हमारी जोली में डाले हैं तो मैं पैरेंट से कहती हूं के प्रेम से बच्चों के साथ वेवार कीजिए, उनको आगे बढ़ाए उनका बहुदी क्विकास मड़ाने में मदद कीजिए, उनको प्रेम से रखिए, उनका धिकार मत कीजिए, उनको निर्दोस प्रेम दीजिए और मैं इतना ही कहना चाती हूँ कि जब तक सफल हो नींद चेन की त्यागो तुम संगर्षों का मैदान छोड मत बगो तुम कुछ किये बिना जैजयकार नहीं होती कोशिश करने वालों की हार नहीं होती तो दर्शकों इसी प्रकार की सची और अच्छी स्टोरीज नहीं हकिकत जानने और सुनने के लिए हमेशा बेल्जो टीवी ओन कीजे करने के लिए आप गूगल प्ले स्टोर में जाए और बेल्जो टीवी की अप्लिकेशन डाउनलोड कीजे बस देखते रहे सचे और अच्छे इसे हूँ